नमस्कार में हूँ नवीन चोहान आप देख रहे हैं वन इडिया हिंदी फरवरी महीने में बांगलादेश के साथ टीम इंडिया एक टेस्ट मैच खेलेगी उसके लिए MSK प्रसाद की अगुवाई वाली राश्टी चैन समीती बांगलादेश के खिलाब इस टेस्ट मैच के लिए टीम इंडिया का एलान कर दिया है वही करुन नायर ने तीरा श्टक ठूका था इंगलेंड के खिलाब उसके बाद उनको टीम में जगा दे दी गई है वही केल राहुल को भी टीम इंडिया में जगा दी गई है चेतेश्वर पुजारा भी टीम इंडिया का हिस्सा है ऐसे में कहा जा सकता है कि एक संतूलित टीम है और युवाओं को मौका दिया गया है इशान श्यर्मा भी टीम इंडिया का हिस्सा है वही भुबनेश्वर कुमार जो अपनी स्विंग से चौका सकते है मिश्रा अमित मिश्रा लेग स्पिनर के तौर पर अमित मिश्रा को मौका दिया गया आपको बता दे मिश्रा और अश्विन जड़या ये तीन स्पिनर फार्ते टीम में माचूद रहेंगे महीं मुकंद और पांडिया को भी मौका दिया गया है एसमें एक संतुलित टीम यहाँ पर चुनी गई है देखना हो गाया जिस तरीके से जो प्रदर्शन टीम इंडिया ने इंग्लेंड के खिलाफ किया वही प्रदर्शन वहाँ पर भी जारी रखेगी क्योंकि अब टीम इंडिया नमबर एक की पोजीशन पर है विराट कोली की टीम लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रही है अब बांगलादेश के साथ जो एक टेस्ट मैच होने वाला है उसमें टीम का एलान तो हो गया बस उसका अंतिसार पाकी है